दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप एक CSC सेंटर चलाते हैं, आप एक CSC वीएलई है, तो आप अपनी CSC आईडी की मदद से IRCTC का एजेंट कैसे बन सकते हैं। IRCTC का एजेंट बनने पर आपको काफ़ी सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, जैसे कि आप अपनी एजेंट आईडी की मदद से अनलिमिटेड टिकट्स को बुक कर सकते हैं। वहीं पर अगर आप IRCTC की वेबसाइट पर अपना कोई पर्सनल अकाउंट बनाते हैं तो पर्सनल अकाउंट से आप महीने में केवल चार से पाँच टिकट्स को ही बुक कर सकते हैं, लेकिन एजेंट आईडी की मदद से आप अनलिमिटेड टिकट को बुक कर सकते हैं। और दूसरा फायदा यह है कि हर एक नॉन एसी टिकट पर आपको बीस रुपए का कमीशन दिया जाता है और हर एक एसी टिकट पर आपको चालीस रुपए का कमीशन दिया जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपनी CSC आईडी की मदद से IRCTC के एजेंट बन सकते हैं। तो ये वीडियो आपको एंड तक देखनी है, बीच में स्किप नहीं करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो IRCTC का registration करने के लिए आपको अपने डिजिटल सेवा पोर्टल में आ जाना है और पोर्टल में आने के बाद registration करने के लिए ऊपर आपको सर्च बार में सर्च करना है IRCTC। अब जैसे आप IRCTC को सर्च करोगे तो आपके सामने यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएंगे। अब यहाँ पे आपको सेकंड ऑप्शन मिलता है IRCTC registration, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है न्यू registration, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको दोबारा से एक ऑप्शन मिलता है न्यू registration, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको आपकी ईमेल आईडी, आपका मोबाइल नंबर और आपका पैन कार्ड नंबर दिखाई देगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक बात को सुनिश्चित कर लेना है कि यहाँ पे आपकी ईमेल आईडी और जो मोबाइल नंबर आपको दिखाई दे रहा है, इस ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर से पास्ट में कभी भी IRCTC का registration नहीं किया होना चाहिए। अगर आपने पहले कभी भी इस ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर से पहले IRCTC का registration किया होगा, फिर चाहे आपने इंडिविजुअल तरीके से किया हो, तो आपका यहाँ पे जो registration है वो कंप्लीट नहीं होगा। तो इस बात को आपको जरूर सुनिश्चित कर लेना है कि इस ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर से पास्ट में कभी भी IRCTC का registration नहीं किया होना चाहिए। अगर आपने पहले कभी registration किया था तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को चेंज कर देना है। तो सभी डिटेल को एंटर करने के बाद नीचे आपको सबमिट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने registration फॉर्म आ जाएगा। इस फॉर्म को आपको फिल करना होगा। तो फॉर्म को फिल करने के लिए यहाँ पे आपको आपकी CSC आईडी दिखाई देगी। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को एंटर करना होगा। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पे कैलेंडर ओपन हो जाएगा। इस कैलेंडर से आपको अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है उसको यहाँ से आपको चूज कर लेना है। तो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ को चूज करने के बाद आपको नीचे आना है। अब यहाँ पे आपको अपने फर्स्ट नेम को एंटर कर देना है। उसके बाद अगर आपका कोई मिडल नेम है तो वो यहाँ पे आपको एंटर कर देना है।
उसके बाद यहाँ पे आपको अपना लास्ट नेम एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने फादर का फुल नेम एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जेंडर का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आपको अपने जेंडर को चूज कर लेना है। तो यहाँ पे डिटेल को एंटर करने के बाद आपको नीचे आना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपने CSC सेंटर का नेम एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने एरिया का जो पिन कोड है वो यहाँ पे आपको एंटर कर देना है। अब जैसे आप एंटर करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको आपका स्टेट दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपनी जो डिस्ट्रिक्ट है उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको पोस्ट ऑफिस का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपनी जो पोस्ट ऑफिस है उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने रेजिडेंट एड्रेस को एंटर कर देना है, यानी कि जहाँ पे भी आप रहते हैं वहाँ का एड्रेस आपको एंटर कर देना है। अगर आप अपने घर पे रहते हैं, जो भी आपका गाँव है, जो भी शहर है, वो यहाँ पे आपको एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने ऑफिस एड्रेस को एंटर कर देना है, यानी कि जहाँ पे भी आपका CSC सेंटर है, जिस भी लोकेशन पर आप अपना CSC सेंटर चलाते हैं, उस एड्रेस को आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। तो एड्रेस को एंटर करने के बाद आपको नीचे आना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपने पैन कार्ड को अपलोड करना होगा, लेकिन पैन कार्ड को अपलोड करने से पहले आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपके पैन कार्ड की जो मैक्सिमम साइज है वो 100 केबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और आपके पैन कार्ड का जो फॉर्मेट है वो जेपीजी होना चाहिए। अब दोस्तों नीचे आपको अपने सेंटर के एक एड्रेस प्रूफ को अपलोड करना होगा, यानी कि जिस भी लोकेशन पर आप अपना CSC सेंटर चलाते हैं या फिर जिस भी एड्रेस पर आप अपना CSC सेंटर चलाते हैं उसके एक एड्रेस प्रूफ को आपको अपलोड करना होगा। तो एड्रेस प्रूफ को अपलोड करने के लिए यहाँ पे आपको सेलेक्ट का एक ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट आ जाएगी, इनमें से आप कोई भी एक डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है, अगर आप अपने घर पे CSC सेंटर चलाते हैं, यानी कि जिस भी लोकेशन पर आपका घर है या फिर अगर आप अपने गांव में अपने घर पर ही CSC सेंटर चलाते हैं, तो यहाँ पे आप अपने राशन कार्ड को भी अपलोड कर सकते हैं, अपने वोटर आईडी कार्ड को भी अपलोड कर सकते हैं और आप अपने पासपोर्ट को भी अपलोड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप अपने घर पे CSC सेंटर नहीं चलाते हैं, आप किसी दूसरी लोकेशन पर CSC सेंटर चलाते हैं, तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। यहाँ पे आप अपना इलेक्ट्रिसिटी बिल को अपलोड कर सकते हैं, यानी कि आपके सेंटर का जो इलेक्ट्रिसिटी बिल है, हर महीने जो आप अपने CSC सेंटर का इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करते हैं उसको यहाँ पे आप अपलोड कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे आप अपने बैंक स्टेटमेंट को भी अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अपने हिसाब से अपने डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको दोनों डॉक्यूमेंट को अपलोड कर देना है। तो अपलोड करने के लिए यहाँ पे आपको चूज फाइल पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको अपना जो भी डॉक्यूमेंट है उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है।
इसी तरीके से आपको दोनों डॉक्यूमेंट को यहाँ पे अपलोड कर लेना है। तो डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के बाद आपको नीचे आना है। अब यहाँ पे आपको दो टर्म्स एंड कंडीशन दिखाई देगी। इन दोनों टर्म्स एंड कंडीशन पर आपको टिक कर देना है। उसके बाद नीचे आपको पे एंड सबमिट का एक ऑप्शन मिलेगा। इस पे क्लिक करने से पहले आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको अपने फॉर्म को एक बार अच्छे से चेक कर लेना है, क्योंकि अगर आपके फॉर्म में कोई भी गलती होगी तो बाद में आप इसमें एडिट नहीं कर पाएंगे और आपकी जो एजेंट आईडी है वो भी अप्रूव नहीं होगी और आपका जो एक हज़ार रुपये का पेमेंट है वो आपके वॉलेट से कट जाएगा और बाद में वो आपको रिफंड नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों ये जो पेमेंट होता है ये नॉन रिफंडेबल होता है। तो आपको फाइनल सबमिट करने से पहले अपने फॉर्म को एक बार अच्छे से चेक कर लेना है। आपको चेक कर लेना है कि आपके फॉर्म में कोई भी गलती ना हो। तो फॉर्म को चेक करने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको पे एंड सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप पे एंड सबमिट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने पेमेंट रिसिप्ट आ जाएगी। अब यहाँ पे आपको एक हजार रुपये का पेमेंट करना होगा। तो पेमेंट करने के लिए नीचे आपको पेमेंट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप पेमेंट पर क्लिक करोगे तो आपके सामने CSC का पेमेंट गेटवे आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको एक हजार रुपये का पेमेंट करना होगा और इसमें आपको कोई भी कमीशन नहीं दी जाती है। आपके वॉलेट से टोटल एक हज़ार रुपये काट लिए जाते हैं। तो पेमेंट करने के लिए यहाँ पे आपको अपनी CSC आईडी के पासवर्ड को एंटर करना है। उसके बाद नीचे आपको वैलिडेट पर क्लिक कर देना है। वैलिडेट पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आपको अपने CSC वॉलेट के पिन को एंटर करना है और नीचे आपको पे पर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप पे पर क्लिक करोगे तो आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। थोड़ी देर वेट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। हालांकि दोस्तों मैंने registration अभी नहीं किया है और मुझे registration करना भी नहीं है, तो मैं खाली आपको एक स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूं। तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है और यहाँ पे आपका एक रेफरेंस नंबर जनरेट हो जाता है। इस रेफरेंस नंबर की मदद से आप अपनी एप्लीकेशन के स्टेटस को चेक कर सकते हैं। तो एप्लीकेशन के स्टेटस को चेक करने के लिए यहाँ पे आपको सर्विस का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको अपने माउस का कर्सर लेके आना है। उसके बाद नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको आपकी CSC आईडी दिखाई देगी। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर को एंटर कर देना है। जो भी मोबाइल नंबर आपने registration एंटर registration करते वक्त एंटर किया था वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद नीचे आपको सर्च पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सर्च पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा, नो रिकॉर्ड फाउंड। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे लगभग सात दिनों का वेट करना है, यानी कि एक हफ्ते का वेट करना है। एक हफ्ते के अंदर अंदर आपकी जो एजेंट आईडी है वो आपकी ईमेल आईडी पर भेज दी जाएगी। जो भी आपकी एजेंट आईडी और पासवर्ड होगा वो आपकी ईमेल आईडी पर भेज दिया जाएगा। तो बीच में आपको अपनी ईमेल आईडी को भी चेक करते रहना है और अगर आपकी ईमेल आईडी पर आपकी एजेंट आईडी और पासवर्ड नहीं आता है तो इसी तरीके से आप अपनी एप्लीकेशन के स्टेटस को चेक करके अपनी एजेंट आईडी और पासवर्ड को पता कर सकते हैं। लेकिन सात दिनों के अंदर अंदर आपकी जो एजेंट आईडी और पासवर्ड है वो आपकी ईमेल आईडी पर भेज दिया जाता है।
तो दोस्तों इस तरीके से आप अपनी CSC आईडी की मदद से IRCTC का एजेंट बन सकते हैं।
आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो डेफिनेटली यार वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है तो आप मुझे Comment कर देना। अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो घंटा बजा के करना। फेसबुक पर वीडियो देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर कर देना।